Hello everyone, I am Preety Toshniwal and welcome to my channel. एक बार फिर से मैं आपके साथ हूँ एक नए डिज़ाइन के साथ। यहाँ पर आप जो सीखते हैं, बनाते हैं, उसे आप अपने बिजनेस में भी कन्वर्ट कर सकते हैं और इससे इनकम जनरेट कर सकते हैं। कैसे, वो हम देखेंगे वीडियो के एंड में, उसकी चर्चा वीडियो के एंड में करेंगे। पहले देखते हैं हमारे आज का वीडियो, चलिए शुरू करते हैं।
आज के वीडियो में ये तोरण हम बनाना सीखेंगे। फ्लावर तोरण जो है फिर से ट्रेंड में आ रही है। इसके लिए सबसे पहले तो देखिए ये एक फ्लावर है, दो कलर के फ्लावर हम यूज़ करेंगे। फ्लावर का बैक साइड का प्लास्टिक निकाल के इसके पीछे की जो डंडी है उसको इस तरह से हम प्रेस करेंगे कि ये फ्लैट हो जाएगा और इससे एक बटन टाइप का क्रिएट हो जाएगा। अगर हम डंडी को कट करते हैं तो फ्लावर के पेटल्स जो है वो निकल आते हैं और अगर डंडी को रखते हैं तो उसे चिपकाने में दिक्कत होती है। तो इस तरह से देखिए इसको आप प्लास्टिक को फैला लीजिए, थोड़ा अगर ज़रूरत हो तो ग्लू डाल दीजिए और पैक कर लीजिए। और उसके बाद देखिए हमें ये पर्ल फिलर्स लगाने हैं। दो कलर के फ्लावर है, एक मरून और एक ये शेडेड। उसके लिए एक ये गोल्डन वायर हमें लेना है। इसके अंदर हम सबसे पहले ट्वेल्व एम एम का पर्ल डालेंगे। सेंटर में पर्ल को लाकर इस तरह से घुमा देंगे। पर्ल फिलर I hope आप लोगों को पता है कैसे बनाते हैं, पहले भी एक वीडियो में हमने बनाए हैं। टेन एम एम का एक पर्ल डालेंगे, दोनों साइड एक एक टेन एम एम के पर्ल्स डालकर और इसे इस तरह से घुमा लेंगे, पैक कर लेंगे। उसके बाद एट एम एम के दो पर्ल्स यहाँ पर हम डालेंगे। तीन फिलर हमें बनाने हैं एक फ्लावर के लिए, तो इसी साइज़ के इसी तरह के सभी फ्लावर्स में हम फिलर्स बनाएंगे। तो ये एक फिलर हमारा बन गया। उसके बाद देखिए यहाँ पर एक केप टाइप का लगा होता है जिससे फ्लावर को शेप आता है। उस केप के साथ हमें जो है अपना ये वायर अटैच करना है। एक, एक वायर उसमें डालेंगे, दूसरा बाहर की तरफ रखेंगे और ऐसे घुमा देंगे। इस तरह से अगर हम अटैच करते हैं तो ये फिलर्स निकलते नहीं है। आप इसको कितना भी ऊपर नीचे कर लीजिए, धो लीजिए, फिलर्स जो हैं वो नहीं निकलेंगे, अटैच रहेंगे इसके साथ। उसके बाद एक और छोटा फिलर हम बनाएंगे। उसके लिए वायर लिया, टेन एम एम का पर्ल, एट एम एम का पर्ल, दोनों side eight M M, eight M M और बीच में टेन एम एम का पर्ल। इस तरह से इसे घुमाया। एक्स्ट्रा जो वायर है यहाँ पर कट करेंगे। इसे जो है हम पेटल में अटैच करेंगे। तो उसके लिए पेटल में सबसे पहले आप नीडल से इस तरह से थोड़ा सा होल बना लीजिए, छोटा होल जिसमें वायर घुस जाए, और उसके बाद वही एक वायर को हम डालेंगे और दूसरे को बाहर रख के और इस तरह से घुमा देंगे। तो ये पेटल्स के साथ अटैच हो गया। पहला जो था वो हमारा केप के साथ अटैच हो गया। फिर एक और हम लगाएंगे, एक फ्लावर में तीन फिलर हमें लगाने हैं। तो रैंडमली आप लगा सकते हैं या फिर ट्रायंगल के शेप में लगा सकते हैं। एक नीचे हो गया, दो उसके ऊपर बराबर में दूरी पर हो गए, इस तरह से लगा सकते हैं, जैसे मर्जी हो इनको आप रैंडमली भी लगा सकते हैं। एक और फिलर ये पांच पर्ल का हमें बनाना है। यहाँ पर हमने होल किया और किसी भी एक पेटल के साथ इसे आप इस तरह से अटैच कर दीजिए। तो सभी फ्लावर्स में हमें ये फिलर्स अटैच करने हैं। ट्वेल्व फ्लावर्स यहाँ पर टोटल हमें लगेंगे, सभी में हमें ये अटैच करने हैं। उसके बाद एक तोरण बेस है टू इंचेस चौड़ा और फोर्टी इंचेस लंबा। सबसे पहले मरून फ्लावर से हम शुरू करेंगे। किसी भी एक कलर से आप शुरू कर लीजिए, मरून से स्टार्ट करेंगे और शेडेड पे हमारा ये जो तोरण है वो ख़त्म होगा।
तो यहाँ पर ओनली सेंटर में अभी आपको ग्लू लगाना है, क्यों वो हम आगे देखेंगे। सेंटर में ग्लू लगाकर इन्हें पेस्ट कर लेंगे और इसी तरह से जो है सारे फ्लावर्स हमें बिछाने हैं। और यहाँ लास्ट में एक शेडेड आएगा, जैसे कि मैरून से हमने शुरू किया और शेडेड पे ख़त्म। हाफ ये तोरण हम बना के देख लेते हैं, बाकी हाफ भी सेम ऐसे ही हमारे हमें बनाने हैं। ये लीफ है, लीफ फिलर्स है, दोनों फ्लावर्स के बीच की जो जगह है वहाँ पर हमें एक एक पीस ये लगाना है नीचे की तरफ, जो दोनों फ्लावर्स के बीच की जगह है। और हमने सेंटर में ग्लू इसीलिए लगाया क्योंकि फिलर्स लगाने के लिए हमें फ्लावर्स को थोड़ा-थोड़ा लिफ्ट करना पड़ेगा। तो अगर पूरी तरह से हम इन्हें चिपका देते तो उन्हें लिफ्ट करके हम अपने फिलर्स नहीं डाल सकते। उसके बाद ये दो तरह के फिलर्स हैं हमारे पास। ये जो शेडेड है उसके नीचे हमें एक तरह का फिलर लगाना है और जो मरून कलर है उसके नीचे दूसरी तरह का फिलर लगाना है। तो मरून के नीचे जो है हम ये फिलर लगा रहे हैं, कोई भी एक आप लगा सकते हैं। और इसी पैटर्न को हमें कंटिन्यू करना है पूरे तोरण में। उसके बाद नीचे के फिलर्स हो गए। ऊपर में हमें क्या लगाना है, जो हमने नीचे में फिलर लगाया है उसका ऑपोजिट पैटर्न हमें ऊपर में लगाना है। यहाँ पर देखिए नीचे जो लगाया उसका ऑपोजिट ऊपर में, और मरून के जो नीचे लगाया उसका ऑपोजिट फिलर हमें ऑपोजिट डिजाइन जो है वो ऊपर में लगाना है। और इसी तरह से पूरे तोरण में हमें कंटिन्यू करना है। यहाँ पर जो है किनारे पर हमने नीचे की तरफ फिलर नहीं लगाया, लेकिन ऊपर में हमें लगाना है। नीचे की तरफ हम लटकन लगाएंगे, लेकिन ऊपर में यहाँ पर हमें फिलर लगाना है। उसके बाद लटकन के लिए देखिए टेन इंचेस की एक स्ट्रिंग है, एक साइड इसमें जो है ये एक्स्ट्रा थ्रेड्स रहते हैं इसके, वहाँ पर एक साइड में हम ये बेल अटैच कर देंगे इसके साथ, और दूसरी साइड को ऑब्वियसली हमें तोरण बेस के साथ अटैच करना है। तो इस तरह से अच्छे से दो तीन बार नोट लगाकर थोड़ा सा थ्रेड एकदम पास से नहीं कट कीजिए, कई बार निकल आता है। थोड़ा सा थ्रेड रखकर और कट किया हमने। उसके बाद देखिए थ्रेड को सेपरेट किया, एक थ्रेड में जो है हम नीडल डालेंगे, मरून जो फ्लावर है उसके सेंटर से हम लेंगे नीडल को, बेस के साथ अटैच करेंगे और यहाँ पर देखिए दूसरे थ्रेड के साथ फिर इस तरह से इसे बांध देंगे। बहुत इजी है इसे अटैच करना। थोड़ा सा थ्रेड्स के ऊपर ग्लू डाल देंगे ताकि निकले ना कभी खींच के। और इसी तरह से जो हमें पूरे पैटर्न को कंटिन्यू करना है। उसके बाद गोल्डन कलर की लीफ है, फाइव पेटल्स इसमें होती है। सारे पेटल्स को हम निकाल लेंगे, एक एक पेटल को हम यहाँ पर एक एक फ्लावर के साथ अटैच कर देंगे। आप चाहे तो दो पेटल्स को एक फ्लावर में लगा सकते हैं ओनली किसी एक कलर में, या फिर एक एक पेटल को एक एक फ्लावर में आप लगा सकते हैं। थोड़ा सा इसमें गोल्डन टच देने के लिए, थोड़ा सा इसको अच्छा सा लुक देने के लिए। और जो छोटी पेटल्स है वो एक फ्लावर में हम दो लगा देंगे। और इसी तरह से सभी फ्लावर्स में हमें ये पेटल्स लगानी है। तोड़ लेंगे पहले और फिर पेटल्स को कंटिन्यू करेंगे। तो इस बनने के बाद हैंग की हुई इस तरह से हमारे तोरण कलर बहुत प्यारे लग रहे हैं, इसके बहुत ब्राइट लग रहे हैं। इसका डीआईवाई किट आपको मिल जाएगा।
तो कैसा लगा आपको आज का वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। और जो वीडियो के शुरू में हमने बात की थी कि इससे कैसे आप अपना बिजनेस कर सकते हैं, कैसे आप इनकम जनरेट कर सकते हैं, तो ये जो पीस आपने बनाना सीखा है इसका डीआईवाई किट आपको मिल जाएगा। डीआईवाई का फुल फॉर्म है do it yourself.
इसमें किट में आपको पूरा उतना मटेरियल आएगा जितना इस पीस को बनाने में लगा है। आपको स्क्रीन पर आपने मेरे नंबर देखे होंगे, वहाँ से आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। डीआईवाई किट का आप रेट देख सकते हैं, उसकी फ़ोटोज़ आपको मिल जाएगी, जो प्रोडक्ट है उसकी फ़ोटोज़ मिल जाएगी। डीआईवाई किट का जो रेट है उसमें अपना मार्जिन ऐड करके आप अपने ग्रुप में और आपके जो कॉन्टेक्ट्स हैं उनमें फ़ोटो सर्कुलेट कर सकते हैं। आपको जब ऑर्डर आए तभी आप वो किट ऑर्डर कीजिए और अपने कस्टमर को बना के दीजिए। इतना सिंपल है, जीरो इन्वेस्टमेंट से भी आप ये बिज़नेस शुरू कर सकते हैं। ज़्यादा डिटेल्स के लिए WhatsApp कीजिए। Thanks for watching, bye bye.